कक्षा छः के चैप्टर नौ भोजन एवं स्वास्थ्य अभ्यास प्रश्न शुरू करेंगे। तो पहला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। पहला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में सही विकल्प छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। तो का नंबर क्या कह, दाल में पोषक तत्व मिलता है। तो दाल में क्या मिलता है? दाल में सबसे ज़्यादा क्या मिलता है? प्रोटीन। क्या मिलता है? प्रोटीन। अच्छा, आपको पता है कार्बोहाइड्रेट किसमें मिलता है? आलू है। तो जो आपका सही विकल्प है ना वो प्रोटीन है। कार्बोहाइड्रेट मिलता है दाल में नहीं मिलता है, वो आलू में मिलता है, गन्ने में मिलता है, चुकंदर में मिलता है, वसा तेलों में मिलता है। तो इसका सही विकल्प क्या है? प्रोटीन। सही विकल्प क्या है? प्रोटीन है। अब खा नंबर, खा नंबर क्या क्या? विटामिन ए की कमी से, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से रतौंधी। क्या होता है? रतौंधी। कौन सा होता है? रतौंधी। अब प्रश्न नंबर दूसरा देखें। प्रश्न नंबर दूसरा में कह रहा है, देखो सही गलत। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में सही के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो हम सही गलत का निशान लगाएंगे। तो पहला क्या कह रहा है, विटामिन ए की कमी से। आ नंबर क्या है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, सही। क्या है? सही। दूसरा बा नंबर क्या कह रहा है, आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है, ये भी सही है। आलू में क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। सा नंबर क्या कह रहा है, काजू बादाम सूखे मेवे नहीं है। भाई सूखे मेवा है, तो ये कह रहा है सूखे मेवे नहीं है, तो ये कैसा हो गया? गलत। कैसा हो गया? गलत। अगला दा नंबर क्या कह रहा है, पनीर दूध उत्पादन, पनीर दुग्ध उत्पादन नहीं है, गलत। भाई पनीर है ना वो दूध से ही बनता है, तो दुग्ध उत्पादन होता है। अच्छा, या नंबर क्या कह रहा है, विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है, बिल्कुल सही, विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है। अब है प्रश्न नंबर तीसरा। प्रश्न नंबर तीसरा में क्या कह रहा है, रिक्त स्थानों की, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो, तो रिक्त स्थानों की खाली जगह भरेंगे तो कह रहा है दाल, दाल सोयाबीन जो भी आए ना, तो उसमें दाल में खाली सा नामक पोषक तत्व पाया जाता है। क्या पाया जाता है? प्रोटीन। यहाँ पर क्या भरेंगे? प्रोटीन। क्या पाया जाता है? प्रोटीन। यानी आ में क्या भरा जाएगा? प्रोटीन। अब बा, कार्बोहाइड्रेट खाली स्थान देने वाले भोज्य पदार्थ हैं। कार्बोहाइड्रेट से क्या मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से यहाँ पर क्या भरेंगे? यहाँ पर क्या भरेंगे? कार्बोहाइड्रेट से क्या मिलती है? ऊर्जा। क्या मिलती है? ऊर्जा मिलती है। खनिज लवण शरीर की खाली जगह से सुरक्षा प्रदान करते हैं। किससे सुरक्षा प्रदान करते हैं? तो यहाँ भरेंगे विभिन्न रोग। क्या भरेंगे? विभिन्न विभिन्न रोग, विभिन्न रोग। हर साल हर साल खालिस्तान को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। तो किस साल कब मनाते हैं? सात अप्रैल को। सात अप्रैल, सात अप्रैल। तो यहाँ क्या भरा जाएगा? सात अप्रैल। अब आगे, खाद्य सामग्रियां प्रतिदिन खाली स्थान खानी चाहिए नहीं, क्या भरेंगे? नहीं खानी चाहिए। प्रश्न नंबर चौथा, सही निम्नलिखित के निम्नलिखित के सही जोड़े बनाइए, यानी कि जोड़ा बनाना है। तो जोड़ा बनाएंगे तो देखो क्या कह रहा है, प्रोटीन। अब देखो प्रोटीन किसमें पाया जाता है बताओ, प्रोटीन किसमें पाया जाता है? विभिन्न प्रकार की, तो प्रोटीन को मिलाएंगे विभिन्न प्रकार की दालें, विभिन्न प्रकार की दालें। अच्छा कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? चावल। कार्बोहाइड्रेट का संबंध किससे है? चावल से। फिर कह रहा है विटामिन एवं खनिज लवण, बिना विटामिन एवं खनिज लवण सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? हरी सब्जियां। किसमें आएगा? हरी सब्जियां। वसा के स्रोत हैं, यानी वसा किसमें पाई जाती है? तो वसा सबसे ज़्यादा वनस्पति तेल में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? वनस्पति तेल में। अगले इंगिया नंबर, आयरन की कमी से होने वाला रोग। आयरन की कमी से क्या होता है? एनीमिया। क्या होता है? एनीमिया। ये आपने सही जोड़े मिला दिए। अब देखते अगला प्रश्न पांचवा। पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है? निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला पांचवें का आ उत्तर है, संतुलित आहार किसे कहते हैं? यानी कि संतुलित वो आहार, यानी कि जो भोजन है वो आपका परफेक्ट मात्रा में कौन सा होता है, तो उसका उत्तर मैं लिख रहा हूँ, बता रहा हूँ। संतुलित आहार से हमारा अभिप्राय ऐसे भोजन से है जिससे समस्त आवश्यक पोषक तत्व उचित मात्रा में विद्यमान रहते हैं तथा शरीर की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। ये पांचवें का उत्तर हो गया। पांचवें का बा देखेंगे। बा प्रश्न क्या कह रहा है? पोषण एवं पोषक तत्व का क्या अभिप्राय है? पोषण एवं पोषक तत्वों का क्या अभिप्राय है? तो आपका मतलब जानते हो पोषण क्या होता है, यानी कि भोजन में विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों द्वारा शरीर की अवस्था पूर्ति करना ही पोषण है। यानी कि जो पोषक तत्व है ना वो पोषण के रूप में मिलते हैं, यानी शरीर में जब भोजन अच्छी अच्छा मिल जाता है तो वो पोषण हो जाता है। तो उत्तर लिखेंगे पांचवा के बाद, भोजन में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पोषक तत्वों द्वारा शरीर आवश्यकताओं की पूर्ति करना ही पोषण है। भोजन में पाए जाने वाले जो तत्व हमारे शरीर को स्वस्थ और निरोग रखते हैं वह पोषक तत्व कहलाते हैं। अब पांचवा का सा देखो, पांचवा का सा क्या कह रहा है? प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट के चार चार प्रमुख स्रोत के नाम लिखिए। यानी कि प्रोटीन किसमें पाया जाता है? तो उत्तर में लिखेंगे प्रोटीन के चार स्रोत निम्नलिखित हैं। तो प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? दालों में। दालें कौन कौन सी होती हैं? चना, उड़द, मूंग, राजमा, पनीर, दही, अंडा, मांस, मछली, ये चार हैं। चार स्रोत क्या है? चना, उड़द, मूंग, राजमा, दही, पनीर, अंडा, मांस, मछली। अब बताएंगे कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट किसमें पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट के निम्नलिखित स्रोत हैं। पहला क्या है? गुड़ और चीनी। दूसरा क्या है? आलू और चुकंदर। तीसरा क्या है? केला। चौथा क्या है? गन्ने का रस। चार स्रोत लिखने थे, चारों हो गए। अब देखो दा नंबर, पांचवें का दा, vitamins कितने प्रकार के होते हैं? तो मैंने आपको पढ़ाया था vitamins कितने प्रकार के हो, छह प्रकार के। याद करने का तरीका देखो, विटामिन याद कर लो, ए बी सी डी, ये लिखेंगे अपनी किताब में। Vitamin A, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. अगला प्रश्न है पांचवा का, या स्वास्थ्य से क्या से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर लिखेंगे, स्वास्थ्य शरीर, स्वास्थ्य शरीर की वह स्थिति है जब शरीर के सभी अंग सामान्य रूप से कार्य कर रहे होते हैं तथा बाहरी वातावरण एवं शरीर के बीच पूर्ण संतुलन बना रहता है। शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से पूर्णतया सामान्य दशा को भी स्वास्थ्य कहते हैं। अतः स्वास्थ्य वह अवस्था है जिसके अंतर्गत शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक कार्य समुचित दक्षता द्वारा उचित प्रकार से किए जा सकें। आगे अगला प्रश्न है रा नंबर, पांचवें का रा क्या कह रहा है? भोजन एवं स्वास्थ्य में क्या संबंध है?
तो देखो, जिस प्रकार भोजन, जिस प्रकार का भोजन हम करेंगे उसी प्रकार का हमारा विचार होगा। यदि हम पौष्टिक भोजन करते तो हमारा शरीर भी निरोग रहे, रहेगा। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी। आगे, जिससे शरीर का पूर्ण रूप से विकास होगा। इसके विपरीत यदि हम सिर्फ अपने स्वाद के लिए भोजन करते हैं, अर्थात असंतुलित भोजन जैसे चाट, पकौड़ी, burger, chips, cold drink आदि, कोल्ड ड्रिंक आदि करते हैं तो शरीर में पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाती है और धीरे-धीरे हमारा शरीर धीरे-धीरे हमारा शरीर तरह-तरह की बीमारियों से ग्रसित हो जाएगा और हमारा विकास रुक जाएगा। ये हमारा उत्तर हुआ भोजन और स्वास्थ्य में क्या संबंध है। अगला प्रश्न नंबर छठवां। प्रश्न नंबर छठवां में क्या कह रहा है, जो किताब में चित्र दिया गया उस चित्र में ए, कुछ ए, चित्र में जो बने हुए उस चित्र में देख कह रहा है निम्नलिखित खाद्य पदार्थों के चित्रों को ध्यान से देखिए और उनके नीचे दिए गए पोषक तत्वों के अंक लिखकर उनका वर्गीकरण कीजिए। तो देखो, जहाँ प्रोटीन है वहाँ एक लिख, जिससे प्रोटीन प्राप्त होना है वहाँ एक लिखो, जिससे कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है वहाँ दो लिखो, जिससे वसा प्राप्त होगा वहाँ तीन लिखो, विटामिन और खनिज लवण प्राप्त हो वहाँ पर नंबर चार लिखो। तो चित्र में आपको दिया गया है उसी अनुसार लिख देना है कि क्या क्या प्राप्त होता है। तो आप देख लो, ठीक, इसमें लिखेंगे ये दो बटर ती, तीसरा लिखा हुआ है, बटर मीन्स वसा मिलती है। ये एक ए, कोई दाल ए, मटर की छिल, ए, मटर का वो है छिया, वो जिसमें लिखा नंबर दो ये कार्बोहाइड्रेट्स केला बना हुआ है और ये नंबर दो लिखा हुआ इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। तो आप इस चित्र के अनुसार देख लेंगे कि इसमें क्या क्या दिया गया, उसमें वही नंबर लिख देंगे, यही आंसर हो जाता है आपका। ये पाठ स्वास्थ्य एवं भोजन यही समाप्त हुआ। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। और मेरे YouTube चैनल, चैनल को, अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।